नमस्कार आप देख रहे हैं AMG News आपके साथ मैं नीला बीते सप्ता शहर में संपन प्रमुखवरों से संडे स्पेशल अपिसोड में हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं रेलवे में नीजी करण के खिलाफ एवं अन्यम बंगो के समर्थन में टाटा नगस्टेशन एवं चक्रदरपुर मंडल के लगभग साड़े पाच हजार लोको पाइलट 24 घंटे भूखे रहकर अपने कारे का निश्पादन किया दक्षन पूरवर्ज जोन औल इंडिया लोको रनिंग स्टाफ असोशेशन के बैनर तले इन्होंने उफास रहकर अपने कारे को किया रेलवे में नीजी करण समेट पेंशन स्कीम में सुधार व टी रेट को राशुपती द्वारा अनुमोदे आरेसी 1980 के फॉर्मूले के तहर नरधारित किये जाने इन्हें सभी मांगों को लेकर केंडरी कमिटी के हवान पर पूरे देश में लोको पाइलर द्वारा 24 घंटे तक उफास रहकर कारे किया गया वहीं जनरल सचेव पारस कुमार ने बताया कि वे सभी अपने कर्तवियों का निर्वाहन कंधे से कंधा मिलाकर करते हैं ऐसे में रेलवे द्वारा जो नीजी करण हो रहा है उसका सभी विरोध करते हैं उन्होंने कहा केमरिय कमिटी के हवान पर 24 घंटे तक उफास रखा गया है सितंबर मा में पुना कमिटी के बैठक होगी और आगे के रणनेती तैकी जाएगी साथी उन्होंने बताया कि सारे कर्मचारी एक जुट होकर अपने बातों को रेल मंत्री के समख्ष रखेंगे सरकारी आमारा के कर्मचारी ग्राहए सरा काम कराये हम आरएlaw का विकास अमरोलाराकार कर रहा है देंदा प्नेनद कर फांदार्स कंदा मिलारी है और कायम रखा जाए और दुस्रा जो आमारा टी अ रेट है किलो मीटर रेट उसको राश्टपती महोदय द्वारा अनमोदित जो RAC 1980 का फर्मूला है उसके ताथ दिया जाए और तीसरा NPS जो निव पेंसन स्कीम है उसको ओल्ड पेंसन स्कीम किया जाए वहीं चांडल रेल बस्टेशन पर उप्वास में रहकर कारे कर रहे एक रेल कर्मिशारी अंकित कुमार अचानक कारे के दौरान है बेहोश होकर घिर पड़े वहां के स्थानिय कर्मिशारियों ने उन्हें तुरित रोब से चांडल रेल एस्पताल पहुँचाया जहां प्रात्मेक इलाज के बाद उन्हें दूसरे ट्रेन से टाटा नगर रेल इस्पिताल पहुँशाया गया जहां फिलहाल उनका इलाज चल रहा है गरो पोड़िवा को लेकर शेहर में कई कारित्रमों का आयोचन खिया गया वहीं राज के खादे आपोर्ती मंत्री सर्यूराय के आवास पर रामार्शा पूजा का आयोचन गुआ जहां मंत्री समेट पूरे परिवार के लोग पूजा अचना में शामिल फियर वैसे रामार्शा पूजा में भगवान राम की अरादना की जाती है साथी उनकी जितने सिपासलार हैं उनकी भी पूजा की जाती है मंत्री सर्यूराय के द्वारा ये पूजा वर्ष 2006 से आयोजित की जा रही है जिसमेराज के मंत्री विधायक शिद की जनता पूजा में शामिल होते हैं रामार्जा पूजा के लिए बेगु सराय से पुराहित को बुलाया गया है साथे स्थानिय गुरुदेव के द्वारा पूजा को संपन कराया गया सत्रा चलाई को महाप्रसाद कायू जन मंत्री आवास के सामने मिलोने हॉल में किया जाना है गम्म हिमाना हा सजंद्रत पुरमे साथ्या हा संथी देवा हाथ पूर्वे संभुमजले के घोर नकसल प्रभावित इलागों के स्कूली बच्चों को शेहरी वातवरण और शेहरी जीवन शेली से रूपर रूकराने को लेकर जमशित्पुर पुलिस द्वारा सोशल पुलिसिंग के तहत आज पटमदा और बोडाम शेवर के स्कूली बच्चों को ग्रामड़ स्पीक अंदर देश पर शेहर का ब्रहमण कर आया गया यहां स्कूली बच्चों को शेहर के साथ कुलहान की नहीं जारखन बिहार और बंगाल का सबसे खूबसूरत पार्क जुबलिपार्क और इसमें बने जोलोजिकल पार्क का ब्रहमण कर आया गया जहां पहुँचकर बच्चे काफे खुश नजर आ रहे थे बच्चों ने जिला पुलिस के प्रयासू की सरहाना की एवं फोकस एरिया के बच्चों के हित में उठाया गया ये कदम बताया स्कूली बच्चों को लाने वाले शिक्षपूर ने भी सोशल पुलिसिंग के तहर नकसल प्रभावित इलाकों के बच्चों के हित में उठाया गया कदम इससे बताया वहीं शात्रों ने जिला मुक्याले पहुँचकर जिले के वरिया रख्षी अधिक्षक ने सभी शात्रों से बाच्चित किया और उनका मनोबल बढ़ाया बाच्चित के क्रब में उनने कहा कि ये ऐसे शात्र हैं जो कभी शेहर आए ही नहीं थे इसमें आगे बरने की ललक है और आगे चलकर ये शहर में रहकर अपने भविश को बेहतर बना सकते हैं जो हमारा पटम का थाना का बहुत ही इंटेजियर में गाओ है और अग्रवात प्रवाविद गाओ रहा है वहां से करिए जो साथ सतर बच्चे हैं जो कि आज जम्षेद्पूर ब्रहमन के लिए सामुदा एक पुलिसिंग के अंतर का कम लोग बुलाए हैं इन लोगो ने आज इन मेंके 95 पृतिशत बच्चे ऐसे हैं जो पहले कभी जम्षेद्पूर शहर नहीं आएं पहली बार इन लोगों ने शेख देखा है भालू देखा है और यह साइज चीज़ देखें चलिया घर क्या दी तैसलिए इनको यह दिखाने के लिए कि इतना सुंदर हमारा राज जम्षेद्पूर शहर कितना सुंदर है कैसे यह लोग शहर में आकर के बाद में अपना भविश्व बना सकते हैं पड़ाई लिखाई कर सकते हैं और इनको किस तरीके से दूर रहना है अपरादी टाइट के तक्वों से या नक्सली तक्वों के तक्वों के पहले भी हम लो आटो पर ओवर्लोड बच्चों को ड्वया जाता है उधर इसी ओवर्लोड के कारण बिश्टोपूर थाना अंतरगर्थ रेट क्रॉस भवन के समिप एक स्कूली आटो और नियंत्रतों कर पलड़ गई वैसे इस दुरगटना में पांच बच्चे घायल हुए हैं जिनने ट्यमिश में भरती करा दिया गया है ये सबी बच्चे मोतिला नहरू पब्लिक स्कूल के थे आपको बता दे की स्कूल में एक्जाम चल रहा है परिक्षा के बाद चुट्टी भी तो और टू चालक इन ब घायलों को इलाज के लिए ट्यमिश में भरती करा दिया है उधर घायलों में से दोखी हालत चिंता चनक बनी हुई है हाला कि ओवरलोड और वैन पर नकेल कसने को लेकर प्रशासन कई बार अभियान चला चुकी है लेकिन स्थानिये नेताओं और अभियान सफल नहीं हुई और अंततर इसका खाम्याजा बच्चों को भी गुबदना पढ़ रहा है ओवरलोडिंग गाड़ी था फूरे स्कूल के बच्चे बच्चियां थी इसमें और सबसे पहले बात की परशासन दुआ रहा है तेम्पो वाले के स्कूल वाले वैन के उपर एक्शन ने लिया जा रहा है क्योंकि ये तोकल ओवरलोडिंग चला रहे हैं कमाने के चेक्कर मे यहां तक है खबर होने के बाद भी बहुत परिशान है उस परिशानी में आएंगे हो तकता गारजियन का भी एक्शन दो रोड में पर सबसे बड़ी गल्पी इसमें प्रसासन की है कि क्यों नहीं लगाम लगा रहे हैं टेम्पो के ओवरलोडिंग पे इसमें दो बच्ची बहुत ही जाजा इंजोड है जिसको पीए में पहुशाया गिया है ऑटो में डाल के और उनके गारजियन भी गया में आप देखिए उनका ट्रीटमेंट के बाद क्या हाल होता है जिम्षित पुर के गोवनपुर में बनने वाले हैंकिंग प्रेज के लिए लगाता दूसरे दिन भी अतिक्रमन हटाओ अभियान चारी रहा बड़ी संध्या में पुलिस बल के तैनाती में अभियान को चलाया जा रहा है स्थानिये लोगों ने इस अभियान में जिलाप्रशासन पर पक्षपात कारूप लगाया आपको बता दे कि इस लाके में हैंकिंग ड्रेज कोरिडोर बनना है और इसी के लिए सड़क चौड़ी करन किया जाना है इसके लिए अभियान नर्मान को तोड़ा चा रहा है गुरवा से शुरू हुआ ये अभियान लगाता दूसरे दिन भी चारी रहा अभियान के दौरान बुल्डोजर के द्वारा अवैर नर्मान को ध्वस्त किया जाने लगा यहां स्थानिय लोगों ने इस अभियान का विरूज जताते भी जिला प्रशासन पर पक्षपात का आरूप लगाया स्थानिय लोगों के मताबिक विभाग ने जब सड़क चौरी करण के लिए 80 feet के नापी कराई है तो पूरा सड़क 80 feet चौरी होनी चाहिए जबकि कहीं 80 feet तो कहीं 60 feet और कहीं-कहीं 40 feet चौरी करण किया जा रहा है जो के गलत है इन्होंने आरूप लगाते हैं भे कहा कि कुछरवाज नेताओं के इशारे पर घरों को दोड़ा जा रहा है जा रहा है बाजपा के लोगों के जो घर है उसको बचाया जा रहा है और आप गरीब आदमी के लोगों को घर को उजारा जा रहा है वहाँ पहले क्या सेटिंग है लोग किये हैं इधर साथ हो गया है उदर चालीस हो गया है एक ही रोड में सराइकला पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है चौका पुलिस ने गुपते सूशा के आधार पर चार नकसलियों को गरफतार किया है गरफतार नकसलियों के पाथ से लूटे गए सामान गोली बरामत भी है उधर शहिद आरक्षी जुदिष्टिर महुआ का मुबाइल, सिम और दो मोटर साइकल बरामत हुआ है आपको याद दिला दे के तिरोल्डी धाना अंतरगत कुक्लू बाजार में महाराज प्रामानिक दस्ते ने पांच पुलिस कर्मियों की हत्या कर दी थी और ये हत्या कर पुलिस कर्मियों की बंदूग छीन कर वे फरार हो गए थे इस घटना के बाद पुलिस ने महाराज प्रामानिक दस्ते के हाटकोर नकसली सुनिल तुडू को गरफतार किया है उधर सुनिल के निशान देही पर बुधन राममाडी, श्रीराममाजी, रामो लुहार को गरफतार किया गया है वैसे ये सभी नकसली महाराज प्रामानिक दस्ते के सदस्या है वहीं सराइकला में विए चारों नकसली घटनाओं में सुनिल तुडू शामिल था उधर सराइकला स्पी ने दावा किया है कि बहुत जल्द बाकी नकसली भी पुलिस के गरफत में होंगे सराइकला पुलिस का सराइकला करस्वाम पुलिस का बहुत बड़ी सफलता मिली है जो पिछले माँ चाउदा तारीक को कुकुड हाट में तिरूली ताना अंतरगत नकसलीयों के द्वारा पांच हम लोगों का कॉंस्टिबल्स और आफिसर्स पर हामला करके उन लोगों का हतियार चीन के जाने का केस हुआ था और उस पर्टिकलर केस में हम लोगों का अगे बड़े थे और इसमें हम लोगों का जो सुचना तंत्रता उसके आदार पर हम लोग का सुचना एकटा करते आए तो उसमें हम लोगों को पता चला कि यह लोग इच्छा गड़ और चौका की तरफ कुछ लोग हैं करके उसके आदार पर सुनिल टुडु को हम लोग एरेस्ट किये हैं और उनके कन्फेशन के आदार पर बुद्राम माडी, स्रीराम मांजी और राम नरेश लोरा को एरेस्ट किये हैं